बच्चों नमस्ते, कैसे हैं आप सभी लोग? मुझे उम्मीद है कि आप लोग अच्छे होंगे। तो आज के इस वीडियो में हम लोग क्या करने वाले हैं, तो क्लास नाइन्थ अलजेब्रा का Practice Set 2.2 जो है ना, इसके क्वेश्चंस हम लोग सॉल्व करने वाले हैं, ठीक है। तो Practice Set के क्वेश्चंस देखने के पहले हम लोग जानेंगे किसके बारे में, इरेशनल नंबर्स के बारे में, ठीक है। तो इरेशनल नंबर्स क्या होते हैं, एकदम सिंपल सी बात है, सुनिएगा ध्यान से। जिस भी नंबर का डेसिमल एक्सपांशन क्या हो, नॉन टर्मिनेटिंग और नॉन रिकरिंग। नॉन टर्मिनेटिंग का मतलब क्या होता है, जो कहीं पे भी रुकना नहीं चाहिए। जैसे कि ना मैं यहाँ पे एक नंबर लिखती हूँ, ध्यान से देखिएगा। मैंने यहाँ पे लिखा 1.4123, ठीक है, कभी यहाँ पे 5 आ जा रहा है, कभी 6 आ जा रहा है, ठीक है, इस तरीके से ये आगे बढ़ता हुआ जा रहा है, ठीक है। तो इसको मैं क्या बोलूँगी, क्या बोलूँगी, नॉन टर्मिनेटिंग, यानी कि ये टर्मिनेट नहीं हो रहा, मतलब कहीं पे भी रुक नहीं रहा, ठीक है। और दूसरा यहाँ पे कंडीशन क्या होता है, नॉन रिकरिंग होना चाहिए। इसका मतलब क्या हुआ कि कोई भी नंबर ना इसमें रिपीट नहीं होना चाहिए, ठीक है। रिकरिंग यानी क्या होता है, जब बार बार कोई नंबर रिपीट हो तो वहां पे हम लोग रिकरिंग बोलते हैं, बराबर। तो इरेशनल नंबर के लिए कंडीशन क्या है, पहला कंडीशन तो ये है कि जो आपका नंबर है उसका डेसिमल एक्सपांशन कैसा होना चाहिए, नॉन टर्मिनेटिंग होना चाहिए। और दूसरी कंडीशन क्या है, नॉन रिकरिंग होना चाहिए। यहाँ पे ना लिख लो, देखो आपको बताती हूँ, यहाँ पे लिख लीजिए कि नॉन टर्मिनेटिंग होना चाहिए इसका डेसिमल एक्सपांशन, नॉन टर्मिनेटिंग, और इसके साथ साथ एंड नॉन रिकरिंग, ठीक है, नॉन रिकरिंग भी होना चाहिए। तो अगर आप ऊपर वाले में देखेंगे, इसमें देखिएगा, आ, मतलब दोबारा से नंबर्स आ रहे हैं क्या, नंबर्स यहाँ पे रिपीट हो रहे हैं। देखो इसके आगे हम गए, ऐसे ही मैंने रैंडमली कुछ भी लिया है, ठीक है, इसको आप सही मत मानिएगा, ऐसे ही मैं आपको एग्जाम्पल के तौर पे ये समझा रही हूँ, ठीक है। यहाँ पे 6 आ गया, यहाँ पे 7, यहाँ पे 2, यहाँ पे 4, ठीक है, कभी 1 आया, कभी, अ, यहाँ पे 8 आ गया, कभी 9 आ गया, ठीक है। इस तरीके से ये नंबर्स आगे बढ़ते हुए ही जा रहे हैं। तो ये क्या है, नॉन टर्मिनेटिंग है और दूसरा नॉन रिकरिंग है, मतलब यहाँ पे कोई भी नंबर रिपीट नहीं हो रहा, ठीक है। तो ऐसे नंबर्स को हम लोग क्या कहते हैं स्टूडेंट्स, ऐसे नंबर्स को हम लोग बोलते हैं इरेशनल नंबर्स, ठीक है। अब मैं आपको इरेशनल नंबर्स के कुछ एग्जांपल्स बताती हूँ। देखिएगा ये जो रूट टू है ना, रूट टू क्या होता है, इरेशनल नंबर होता है, क्योंकि अगर मैं इसका डेसिमल एक्सपांशन करूंगी ना तो वो क्या होगा, नॉन टर्मिनेटिंग होगा और नॉन रिकरिंग होगा, ठीक है। मैंने आपको पहले भी बताया था कि इरेशनल नंबर के ऊपर मैंने एक सेपरेट वीडियो बनाया है जिसमें किसी भी नंबर का जो डेसिमल एक्सपांशन है ना, मतलब कोई रैशनल नंबर है जैसे कि रूट टू, ठीक है, अगर मुझे इसको डेसिमल फॉर्म में लिखना है तो वो मैं, वो हम कैसे लिख सकते हैं, ठीक है, किस तरीके से हम फाइंड कर सकते हैं, मैंने वो वाले वीडियो में बताया है, ठीक है। तो अगर अभी तक भी आप लोगों ने उस वीडियो को नहीं देखा है तो ज़रूर आप लोग देख लीजिएगा, मैं आपको लिंक ना डिस्क्रिप्शन में दे दूंगी, ठीक है। यस, तो रूट टू आपका क्या होता है, इरेशनल नंबर होता है। इसके अलावा रूट थ्री भी क्या होता है बच्चों, आपका एक इरेशनल नंबर ही होता है, ठीक है। अब इसके आगे आया रूट फोर, क्या ये इरेशनल नंबर है?
तो आपका जवाब होगा नहीं, ये इरेशनल नंबर नहीं है। क्यों? क्योंकि देखो हम जानते हैं ये जो फोर है ना, ये क्या है, ये तो परफेक्ट स्क्वायर है। देखो स्क्वायर रूट ऑफ फोर क्या होता है बच्चों, टू होता है, यानी इसको मैं इस तरीके से लिख सकती हूँ, ठीक है। तो बताओ टू इरेशनल नंबर होगा क्या, नहीं होगा, है ना, यानी कि फोर हमारा इरेशनल नंबर नहीं है, ठीक है। इसके आगे आया बच्चों रूट फाइव, तो रूट फाइव भी आपका क्या है, इरेशनल नंबर है। यानी सिंपल सी बात है, ध्यान रखिएगा, अगर रूट के अंदर जो नंबर है ना, अगर वो परफेक्ट स्क्वायर नंबर नहीं है, ठीक है, तो फिर उसको आप सीधे सीधे इरेशनल नंबर बोल सकते हो, ओके। जैसे कि यहाँ पर मैंने लिखा रूट के अंदर 25, तो क्या ये इरेशनल नंबर है? तो अगर मैं स्क्वायर रूट ऑफ 25 आपसे पूछूं तो बताइए आपका आंसर क्या होगा, 5 होगा। हम जानते हैं कि स्क्वायर रूट ऑफ 25 क्या होता है, 5 होता है, ठीक है, और 5 इरेशनल नंबर तो कभी नहीं होगा, ओके। तो इरेशनल नंबर आपको समझ में आया ना। चलो अब आगे चलते हैं, आपको ना कुछ प्रॉपर्टीज बताती हूँ। और ये जो नंबर है ना, इसको पहले मैं मिटा देती हूँ क्योंकि मैंने ऐसे रैंडमली लिया था, फिर आप इसको सच मान लोगे तो ठीक है, बस आपको वो समझाने के लिए मैंने एग्जाम्पल लिया था, बाकी कुछ नहीं, ठीक है। बाकी असली वाले एग्जाम्पल्स तो ये हैं, ध्यान से देख लो, ओके। चलो अब मैं आपको ना यहाँ पे प्रॉपर्टीज बताती हूँ, किसकी प्रॉपर्टीज, इरेशनल नंबर्स की, ठीक है। तो पहला यहाँ पे प्रॉपर्टी है, ध्यान से देख लीजिए, एडिशन और subtraction of a rational number with the irrational number is an irrational number. यानी कि आपके पास देखो एक तो इरेशनल नंबर है, दूसरा रैशनल नंबर है, ठीक है। तो अगर आप रैशनल नंबर को इरेशनल नंबर में प्लस करते हो या फिर माइनस करते हो, या तो जोड़ो या फिर घटाओ, ठीक है, तो जो हमारा फाइनल आंसर होगा ना, फाइनल जो हम मतलब फाइनल जो हमें नंबर मिलेगा वो क्या होगा, तो वो आपका इरेशनल नंबर ही होगा। जैसे कि मैं ना यहाँ पे दो नंबर्स ले लेती हूँ, एक तो रैशनल और दूसरा इरेशनल, ठीक है। तो चलो रैशनल नंबर बताओ जल्दी से कोई भी एक, तो फाइव हमारा रैशनल नंबर है, ठीक। अब हम लोग क्या करते हैं ना, एक इरेशनल नंबर ले लेते हैं, तो इरेशनल नंबर ले लेते हैं रूट टू, बराबर, और क्या करना है, ऐड करना है। तो देखो मैंने इन दोनों को प्लस कर दिया, ठीक है। तो जो मुझे फाइनल नंबर मिलेगा ना, देखो रैशनल नंबर और इरेशनल नंबर दोनों को मैंने प्लस किया, तब जाके मुझे ये फाइनल नंबर मिला है ना। इसको फर्दर सिंप्लीफाई कर सकते हैं क्या, नहीं, बस यही है हमारा फाइनल वाला नंबर, ठीक है। तो ये जो नंबर है ना, इसे हम लोग क्या बोल सकते हैं, इरेशनल नंबर बोल सकते हैं, ठीक है। उसी तरीके से आप माइनस भी कर सकते हो, जैसे प्लस की जगह पे माइनस का साइन लगा दो तो भी ये जो नंबर आपको मिला ये क्या होगा बच्चों, इरेशनल नंबर होगा, ठीक है, याद रहेगा ना, यस। अब यहाँ पे सेकंड प्रॉपर्टी देख लीजिएगा, तो क्या लिखा है यहाँ पे, मल्टीप्लीकेशन और division of non zero rational number. ध्यान से सुनना, क्या लिखा है यहाँ पे, नॉन जीरो रैशनल नंबर, मतलब जो आप रैशनल नंबर ले रहे हो ना वो कैसा होना चाहिए, वो जीरो नहीं होना चाहिए, क्योंकि आप जानते ही हो अगर हम जीरो का मल्टीप्लाई किसी भी नंबर में कर दे, चाहे वो रैशनल हो या फिर इरेशनल हो, आंसर तो जीरो आ जाता है, ठीक है। तो यहाँ पर ये जीरो वाली मतलब जीरो हमें नहीं लेना है, ठीक है। तो क्या बोला इन्होंने कि मल्टीप्लिकेशन और division of non zero rational number with irrational number is also an irrational number. यानी कि अगर आ, हमारे पास कोई नॉन जीरो रैशनल नंबर है, जैसे मैं यहाँ पे ले लेती हूँ, चलो फोर ले लिया, ठीक है।
और इसमें मैं मल्टीप्लाई करती हूँ, किससे मल्टीप्लाई करूँ, इरेशनल नंबर से, क्योंकि इरेशनल नंबर बोला गया है ना। तो चलो मैंने रूट थ्री ले लिया, ठीक है, इन दोनों को मल्टीप्लाई कर दिया, फोर इंटू रूट थ्री, ठीक है। तो ये जो फाइनल मुझे नंबर मिला ना, ये कैसा नंबर होगा, तो ये इरेशनल नंबर ही होगा, ठीक है। उसी तरीके से डिवीजन में भी होता है, अगर आप डिवाइड करते हो इरेशनल नंबर और रैशनल नंबर को, तो जो हमारा फाइनल नंबर मिलता है वो भी क्या होता है बच्चों, इरेशनल नंबर ही होता है, ठीक है। यस, तो ये जो दोनों प्रॉपर्टीज़ है ना, इनको आप नोट डाउन कर लीजिएगा अपनी नोटबुक में। जैसे मैंने आपको एग्जांपल दे करके बताया, वैसे आप एक एक एग्जांपल लिख लीजिएगा, इसके नीचे वो एग्जांपल लिख लेना ताकि बाद में पढ़ने बैठो तो आपको याद आ जाए फटाक से कि इसका मीनिंग क्या है, ठीक है। इसका भी एग्जाम्पल लिख लेना और इसका भी लिख लेना, ओके। इतनी बातें आपको समझ में आई। अब चलो फाइनली हम लोग Practice Set 2.2 के क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं। तो ये रहा आपका Question number 1। इसमें क्या लिखा है कि show that four root two is an irrational number, यानी कि हमें यहाँ पे, अ, प्रूव करना है कि ये जो नंबर यहाँ पे दिया गया ना फोर रूट टू, ये क्या है, तो ये एक इरेशनल नंबर है, ठीक है। तो अभी अभी मैंने आपको क्या बताया था कि मल्टीप्लिकेशन और division of non zero rational number with irrational number is also an irrational number, यानी कि अगर कोई रैशनल नंबर है और इरेशनल नंबर है, दोनों का अगर मैं मल्टीप्लाई करूं तो फिर जो मुझे फाइनल आंसर मिलता है, फाइनल नंबर मिलता है, वो क्या होता है, इरेशनल नंबर होता है, बराबर। तो यहाँ पे देखो एक तो रैशनल नंबर है, फोर क्या है, रैशनल नंबर है, और ये रूट टू क्या है बच्चों, इरेशनल नंबर है, ठीक है। दोनों क्या हो रहे हैं आपस में, मल्टीप्लाई हो रहे हैं। देखो दोनों के बीच में कुछ नहीं, मतलब क्या है, मल्टीप्लाई, ठीक है। तो ये जो फाइनल नंबर मुझे मिला ना, ये क्या होगा, इरेशनल नंबर ही होगा, ठीक है। लेकिन आप इसको ऐसे डायरेक्टली नहीं बोल सकते कि ये क्या है, इरेशनल नंबर है, ठीक है। आपको डायरेक्टली नहीं बताना है, तो फिर आप क्या करोगे, पूरा यहाँ पे प्रूफ करके बताओगे। और हम यहाँ पे कैसा प्रूफ करेंगे, तो इनडायरेक्ट प्रूफ करेंगे, यानी जो हमें प्रूफ करना है ना उसको हम लोग, जैसे कि हमें यहाँ पे क्या प्रूफ करना है, इरेशनल नंबर, ठीक है। तो हम ऐसा मानेंगे कि ये क्या है, रैशनल नंबर है, ठीक है। इस तरीके से हम इसको, अ, अज्यूम करके आगे इसको प्रूफ करेंगे, ठीक है। चलो आपको बताती हूँ, समझेगा। देखो, अ, गिवन में क्या है, पहले इसे हम लिखते हैं, क्या दिया गया है, फोर रूट टू, ठीक है। एंड हमें प्रूफ क्या करना है, यहाँ पे लिखते हैं to proof, we have to prove that. क्या प्रूफ करना है कि four root two is an irrational number. देखो जैसे हम लोग ये Question number 1 करेंगे ना, सेम तरीके से सेकंड क्वेश्चन भी करना होगा, इसीलिए इसको ध्यान से देखो, ठीक है। क्या बताना है कि four root two is an irrational number, okay. कैसे प्रूव करेंगे अभी आपको बताती हूँ, सुनो ध्यान से, इरेशनल नंबर, ठीक, यस। तो देखिएगा यहाँ पे हम लिखते हैं प्रूफ। अब इसका प्रूफ यहाँ से स्टार्ट होगा, ओके। तो प्रूफ करने के लिए हम क्या कर रहे हैं, इनडायरेक्ट प्रूफ कर रहे हैं, ओके। तो हम लोग ना ये जो इरेशनल नंबर है ना बच्चों, मतलब हमें इसको इरेशनल प्रूव करना है ना, तो हम ऐसा अज्यूम करेंगे कि ये क्या है, ये एक रैशनल नंबर है, ठीक है। तो यहाँ पे हम लिखते हैं कि लेट, यानी कि माना four root two is an irrational number, ठीक है, इज एन इरेशनल नंबर नहीं, rational number, is a rational number.
तो अगर ये रैशनल नंबर है तो फिर फोर रूट टू इसके इक्वल में क्या होगा बच्चों, P अपॉन क्यू होगा, है ना। क्यों ऐसा? क्योंकि देखो रैशनल नंबर के लिए मैंने आपको कंडीशन क्या बताई थी कि वो नंबर ना P अपॉन क्यू के फॉर्म में होना चाहिए, ठीक है। तो अगर ये रैशनल नंबर है तो फिर ये इसके इक्वल हो जाएगा, ठीक है। यहाँ पर P और Q क्या है, तो ये दोनों इंटीजर्स हैं। तो यहाँ पे इसका रीज़न आप बताइएगा कि P and Q belongs to integer, यानी ये दोनों क्या है, इंटीजर हैं, और ये जो Q है ना ये ज़ीरो के इक्वल नहीं होना चाहिए, समझे कि नहीं। मैंने आपको बताया था रैशनल नंबर के लिए कि ये P अपॉन Q के फॉर्म में होना चाहिए और जो डिनोमिनेटर है ना वो ज़ीरो के इक्वल नहीं होना चाहिए। क्यों नहीं होना चाहिए? क्योंकि अगर डिनोमिनेटर में ज़ीरो आ गया तब तो उसका आंसर हम डिफाइन कर ही नहीं सकते, ठीक है। इसके लिए जो डिनोमिनेटर है ना वो ज़ीरो नहीं होना चाहिए। ओके, क्लियर, इतनी बातें आपको समझ में आई। अब ध्यान से देखिएगा, ये जो फोर है ना बच्चों, ये देखो इस साइड है तो ये मल्टीप्लाई में है, बराबर। जब ये उस साइड जाएगा तो डिवाइड में हो जाएगा, सही है ना। मतलब यहाँ पे क्या आएगा, root two which is equal to root two which is equal to P upon, देखो ये जो फोर है जब इस साइड जाएगा तो डिवाइड में हो जाएगा, यानी क्यू के साथ डिवाइड हो जाएगा। तो क्यू के साथ डिवाइड होकर के यहाँ पे क्या आएगा, फोर क्यू आएगा, ठीक है। ये हो गया बच्चों आपका इक्वेशन नंबर वन, ठीक है। तो ये जो इक्वेशन नंबर वन है ना, इसके लेफ्ट हैंड साइड और राइट हैंड साइड को ध्यान से देखिएगा। देखिए ये जो हमारा लेफ्ट हैंड साइड है बच्चों, ये क्या है, रूट टू, और रूट टू क्या होता है, ये तो इरेशनल नंबर होता है, बराबर। और इस साइड देखिएगा क्या है, पी अपॉन फोर क्यू, तो ये क्या है, ये तो एक रैशनल नंबर है, है ना। तो रैशनल नंबर मतलब इरेशनल नंबर और रैशनल नंबर दोनों इक्वल कैसे हो सकते हैं, ऐसा तो गलत हो जाएगा ना, ये तो कॉन्ट्राडिक्शन हो गया, अपोजिट बात हमने कर दी कि ये इसके इक्वल है, ऐसा कभी भी नहीं हो सकता, ठीक है। तो हम यहाँ पर क्या लिखेंगे पता है आपको, यहाँ पे हम लिखेंगे कि the left hand side, left hand side of equation one, equation one is an irrational number, is an irrational, यहीं पे लिख दूं इरेशनल नंबर, ठीक है, and right hand side of equation one is a rational number, ठीक है। राइट हैंड साइड में क्या है बच्चों, रैशनल नंबर है, है ना। तो यहाँ पे मैंने लिख दिया रैशनल नंबर, ठीक है। तो ये क्या है बच्चों, ये तो कॉन्ट्राडिक्शन है। तो यहाँ पे हम बताएंगे कि दिस इज कॉन्ट्राडिक्शन, अगर ऐसा है so therefore this is contradiction. Contradiction यानी क्या होता है, अपोजिट बात कर दी हमने, ये तो गलत बात कर दी, ठीक है। यहाँ पे तो कॉन्ट्राडिक्शन हो गया, this is contradiction. So therefore हम यहाँ पे क्या बोलेंगे कि जो हमने अज्यूम किया था कि ये एक रैशनल नंबर है, ये तो हमने गलत अज्यूम किया था। तो क्या लिखेंगे कि आवर अजम्पशन इज रॉन्ग, हमारा अजम्पशन क्या है बच्चों, रॉन्ग है।
Our assumption is wrong, ये तो हमने गलत बात बोल दी, ठीक है, ये आपका रैशनल नंबर नहीं है। तो अगर ये रैशनल नंबर नहीं है तो फिर कैसा नंबर है, इरेशनल नंबर है। तो यहाँ पे हम लिख देंगे कि therefore, uh, four root two is an irrational number, is an irrational number, ठीक है, यस। तो देखिएगा जो हमें प्रूव करना था वो हमने प्रूव कर दिया। यही हमें बताना था ना कि four root two is an irrational number, हमने बता दिया कि फोर रूट टू क्या है, ये एक इरेशनल नंबर है, ठीक है, यस। तो यहाँ पर आपका ये जो Question number 1 है ना बच्चों, ये होता है कंप्लीट। अब बारी है Question number 2 की, ठीक है। तो Question number 2 करवाने के पहले आप लोगों से बोलना चाहूँगी, अगर आपने इसको नहीं लिखा है तो प्लीज़ लिख लीजिएगा, उसके बाद मैं इसको मिटा देती हूँ, ठीक है। लिख लिया आप लोगों ने, चलो स्क्रीनशॉट ले लो, बाद में लिख लेना, ओके। चलो अब मैं इसको मिटा देती हूँ और फिर हम इस क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं। तो जैसे हमने इसको किया ना, सेम तरीके से इसे भी सॉल्व करना है, ठीक है। चलो देखते हैं। पहले तो आपको क्या लिखना होगा बच्चों, देखिए जो दिया गया है उसे हम लिखेंगे। तो बोलो यहाँ पे क्या दिया गया है, गिवन में क्या है, थ्री प्लस रूट फाइव, ठीक। एंड हमें यहाँ पे प्रूव क्या करना है, हम यहाँ पे लिखते हैं टू प्रूव, यानी कि we have to prove that. क्या प्रूव करना है कि three plus root five is an irrational number, ठीक है। देखो यहाँ पे क्या लिखा है कि prove that three plus root five is an irrational number. तो यहाँ पे हम बोलते हैं, मतलब लिखते हैं is an irrational number, irrational number, ठीक है, यस। अब उसके बाद चलो इसका प्रूफ जो है वो हम शुरू करते हैं। तो क्या करना होगा, जैसे हमने इधर अज्यूम किया था ना कि ये क्या है, ये एक रैशनल नंबर है, उसी तरीके से यहाँ पर भी हम अज्यूम करेंगे, ठीक है। तो क्या बताएँगे कि three plus root five is is a rational number, ऐसा हम अज्यूम करेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे हम लिखते हैं कि let three plus root five is a rational number, ठीक है। ये क्या है बच्चों, ये एक रैशनल नंबर है, ये हमने अज्यूम कर लिया, ठीक है। तो अगर ये रैशनल नंबर है तो फिर ये नंबर किसके इक्वल होगा, पी अपॉन क्यू के इक्वल हो जाएगा, राइट। तो यहाँ पे हम लिखते हैं कि therefore three plus root five which is equal to क्या हो जाएगा, पी अपॉन क्यू, ठीक है। चलो पी अपॉन क्यू के बारे में हम लोग थोड़ा बता देते हैं, जहाँ पर P and Q belongs to what, integer, ठीक है। एंड क्यू जो है ये जीरो के इक्वल नहीं है, ठीक है। इस तरीके से हमने इसको डिफाइन कर दिया। आपको बताना तो पड़ेगा ना कि ये पी और क्यू एक्चुअल में है क्या, ठीक है। तो वो हमने बता दिया। फिर अब हम क्या करेंगे, थोड़ा सोचिएगा ज़रा।
यहाँ पर देखिएगा बच्चों, ये जब इधर है तो किसमें है, प्लस में है, जब उस साइड जाएगा तो किसमें हो जाएगा, माइनस में हो जाएगा, है ना। तो हम लोग उसको उस साइड लेकर के जाएंगे तो यहाँ पे क्या बचेगा, ओनली रूट फाइव, जब ये उधर जाएगा तो माइनस में हो जाएगा, यानी कि p upon Q minus three, ठीक है। इसे हम लिख देते हैं इक्वेशन नंबर वन करके। अब आपको करना क्या है, तो इक्वेशन नंबर वन का लेफ्ट हैंड साइड देखना है और राइट हैंड साइड देखना है, ठीक है। तो लेफ्ट हैंड साइड में देखो क्या है बच्चों, रूट फाइव, और रूट फाइव आपका क्या होता है, तो ये तो हमारा ये होता है, क्या कहते हैं, ये हमारा इरेशनल नंबर होता है, बराबर। और देखो ये वाले साइड जो नंबर है, ये राइट हैंड साइड है ना, राइट हैंड साइड ये हमारा क्या है, ये तो रैशनल नंबर है। तो इरेशनल नंबर और रैशनल नंबर आपस में इक्वल कैसे हो सकते हैं, यहाँ पे तो हमने कॉन्ट्राडिक्शन वाली बात कर दी, ठीक है। तो जैसे हमने ये स्टेटमेंट लिखा था उसी तरीके से यहाँ पे भी लिखना पड़ेगा। क्या लिखेंगे देखिएगा, यहाँ पे हम लिखेंगे कि the left hand side of equation one is an irrational number, ठीक है। ये क्या है, तो ये एक इरेशनल नंबर है, बराबर, irrational number. And right hand side of a of equation one, equation one is a rational number, ठीक है। राइट हैंड साइड क्या है बच्चों, रैशनल नंबर है, बराबर। तो यहाँ पे तो हमने कॉन्ट्राडिक्शन वाली बात कर दी, तो क्या बोलेंगे कि देयरफॉर दिस इज कॉन्ट्राडिक्शन, ठीक है, ये तो कॉन्ट्राडिक्शन हो गया। इसका मतलब क्या हुआ कि हमने जो अज्यूम किया था ना, हमारा अजम्पशन तो रॉन्ग था, तो हम यहाँ पे लिखेंगे कि आवर अजम्पशन इज रॉन्ग, ठीक है। तो यहाँ पे हम लिखते हैं therefore our assumption is wrong, हमने जो अज्यूम किया है ना वो गलत है, ठीक। तो अगर हमारा अजम्पशन गलत है मतलब ये रैशनल नंबर नहीं होगा, तो अगर ये रैशनल नंबर नहीं है तो फिर क्या है, तो फिर ये एक, अ, इरेशनल नंबर है, ठीक है। चलो यहाँ पे लिख देते हैं कि therefore three plus root five is an irrational number, ठीक है। यस, तो ये देखिए हमने प्रूफ कर दिया जो हमें करना था। यहाँ पर हमने एक लाइन खींच दूँ पहले, फिर बताती हूँ, ठीक है। देखो क्वेश्चन नंबर वन और क्वेश्चन नंबर टू हमने कंप्लीट कर लिया, दोनों सेम तरीके से ही हमें सॉल्व करने थे। तो अगर आप लोग इसकी प्रैक्टिस अच्छे से कर लोगे ना, ये दो क्वेश्चंस अच्छे से कर लेना, फिर इस टाइप के कोई भी क्वेश्चन आने दो आप लोग सॉल्व कर सकते हो, ठीक है। और एक और बात समझा देती हूँ, सुनो। मैंने आपको प्रॉपर्टी में क्या बताया था कि अगर हमारे पास कोई रैशनल नंबर है या फिर और दूसरा इरेशनल नंबर है, ठीक है, तो अगर मैं दोनों को प्लस करूँ या फिर माइनस करूँ तो जो मुझे फाइनल आंसर मिलता है, फाइनल नंबर जो मिलता है वो क्या होता है, इरेशनल नंबर होता है, ठीक है। तो यहाँ पर देखिएगा कौन कौन से नंबर्स है, एक तो इरेशनल है, दूसरा रैशनल है, ठीक है। तो अगर मैंने रैशनल नंबर को इरेशनल नंबर में जोड़ा तो ये जो फाइनल नंबर मुझे मिलेगा ये क्या होगा, इरेशनल नंबर होगा। मतलब वो तो सामने से ही दिख रहा था कि ये है इरेशनल नंबर, बस हमें क्या करना था, मतलब ये हम जानते हैं कि ये क्या है इरेशनल नंबर, क्योंकि हमने प्रॉपर्टी अभी पढ़ करके आए, बराबर। लेकिन आपको जब ये एग्जाम में ये क्वेश्चन आएगा ना तो इस तरीके से आपको प्रूव करके बताना पड़ेगा, ठीक है। आप ऐसे डायरेक्टली नहीं बोल सकती कि ये क्या है इरेशनल नंबर, ऐसे नहीं बोलिएगा। आपको क्या करना होगा, इस तरीके से पूरा सॉल्यूशन करके बताना होगा, ठीक है। यस, तो यहाँ पर हमने कौन कौन से क्वेश्चंस किए, Question number 1 और 2 हमने सॉल्व कर लिए हैं। अब इसके आगे है Question number 3 और Question number 4, ठीक है। तो मैं सोच रही हूँ जो Question number 3 और 4 है ना उसको हम लोग सॉल्व करें अगले वीडियो में, ठीक है ना। यस, हम लोग आराम आराम से करेंगे, धीरे धीरे। तो अभी हम यहीं पे रुकते हैं, जितना सिखाया है आप लोग अच्छे से रिवाइज़ कीजिए, बाकी कुछ भी डाउट रहता है तो मुझे आप लोग ज़रूर बताइएगा। और Telegram चैनल को अगर आप सभी लोगों ने ज्वाइन नहीं किया है तो कर लीजिएगा, उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, ठीक है। और Telegram चैनल क्यों ज्वाइन करना है, नोट्स के लिए। मैं आपको ये जो भी प्रैक्टिस सेट्स करवाती हूँ ना, अगर आपको इसके नोट्स चाहिए, मतलब ये जो सॉल्यूशन मैंने आपको करवाया है, अगर आपको पीडीएफ के फॉर्म में चाहिए तो वो आपको कहाँ पर मिलेगा, Telegram चैनल में मिलेगा। इसीलिए सभी लोग Telegram चैनल से जुड़ जाइएगा, ठीक है ना। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिलेगा, ओके। तो चलिए आज के लिए बस इतना ही, मिलेंगे हम लोग नेक्स्ट वीडियो में जो हमारे आगे वाले क्वेश्चंस हैं उनके साथ, ठीक है ना। तब तक आप लोग अपना ख्याल रखिए और पढ़ाई करते रहिए, ठीक है। चलो गुड बाय एवरीवन।